सबसे पहले ज़रूरी बात, जो छात्र परीक्षा में पास होना चाह रहे हैं, ये वीडियो मात्र उन्हीं स्टूडेंट के लिए है। अगर आप ये वीडियो लास्ट तक देख लेते हैं तो मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूँ, आपको परीक्षा में कोई भी फेल नहीं कर सकता। इसकी हम शत प्रतिशत गारंटी लेंगे। लेकिन वीडियो को आपको पूरा देखना होगा, जो जो मैं बताऊँगा उस उस रूल को आपको फॉलो करना होगा और उसी हिसाब से करना होगा जो मैं बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल success2u पर। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंतर्गत हम बात करने वाले हैं जो हमारे BA 1st year के छात्र हैं, जिनको आने वाले दिनों में कल या परसों या भी जब भी परीक्षा हो, ठीक है, सेकेंड सेमेस्टर की, और उनका पेपर, ठीक है, उनका सब्जेक्ट जो है वो एजुकेशन यानी कि शिक्षा शास्त्र है, तो बस उनके लिए वीडियो पर्याप्त है। अगर लास्ट तक देखेंगे तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि गारंटी है, ठीक है। इस वीडियो में वो सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं, शामिल हैं, जो कि नई शिक्षा नीति पर आधारित हैं और आगामी परीक्षा के लिए पूरी तरह हेल्पफुल है। तो बिना देरी के हम वीडियो में आगे बढ़ेंगे और एक एक क्वेश्चन कौन सी आपकी परीक्षा में ज़्यादा है चांस आने के, वो मैं आपको बताऊँगा, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, हज़ार दो हज़ार क्वेश्चन होते हैं, पाँच छः सौ होते हैं, लेकिन आपकी परीक्षा में कौन से सबसे ज़्यादा पूछे जाने के चांस हैं वो आपकी इस वीडियो के अंतर्गत हम बताने वाले हैं, क्वेश्चन और आंसर दोनों, ठीक है। तो बने रहिएगा वीडियो में लास्ट तक, ठीक है। ठीक है, टिक हम ये भी कराएंगे कौन से आपको पढ़ के जाना है, ठीक है। पहला प्रश्न है आज की इस वीडियो का कि वैदिक कालीन शिक्षा के उद्देश्य क्या क्या हैं। ये आप क्वेश्चन अभी से रट के लिख के आप लोग, अ, रख लीजिए, आपकी परीक्षा में क्वेश्चन आएगा हंड्रेड परसेंट, जहाँ पर परीक्षाएं लिखित होने वाली हैं पक्का। तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा कि वैदिक शिक्षा के प्रमुख उद्देश्य जो हैं वो निम्नवत हैं। पहला है ज्ञान का, ठीक है, ज्ञान व अनुभव पर बल, ठीक है। शिक्षा का जो मुख्य उद्देश्य है वो है ज्ञान व अनुभव पर बल देना, ठीक है, यानी कि किसी चीज़ को शिक्षा देने में ज्ञान होना किसी भी चीज़, किसी भी फील्ड में, और उसको अनुभव होना। दूसरा है कि चित्त, ठीक है, वृत्तीय का, ठीक है, निरोध। अगला है यूसर, ठीक है, ईश्वर भक्ति व धार्मिकता का समावेश, ठीक है। अगर आप शिक्षित हैं तो कहीं ना कहीं आप ईश्वर भक्ति और धर्म को समझेंगे, ठीक है। और दूसरा है चरित्र का निर्माण, ठीक है, चरित्र के निर्माण में भी बहुत सारा योगदान है, मुख्य उद्देश्य है शिक्षा का। अगला है व्यक्तिगत विकास, व्यक्तिगत विकास में भी बहुत सारा ये उद्देश्य है और बहुत सारा वो योगदान है, ठीक है, शिक्षा का, जो कि वैदिक कालीन, ठीक है। अगला है कि नागरिक, अ, ध्यान दीजिएगा, नागरिक व सामाजिक कर्तव्य पालन की भावना का समावेश, ये भी है। अगला है सामाजिक कुशलता की उन्नति। आठवां है राष्ट्रीय संस्कृति का संरक्षण व, व प्रसार, ठीक है, प्रचार और प्रसार। तो ये जो आपको देख रहे हैं आठ, ये जो है वो वैदिक कालीन शिक्षा के प्रमुख उद्देश्य है, जिनको आपको अच्छे से पढ़ लेना है और जो मैं आपको बता रहा हूँ इनको पढ़ लेंगे। और आप इंटरनेट पे भी अपने क्वेश्चन बैंक और सीरीज में भी इस क्वेश्चन का आंसर ढूंढ के पढ़ लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट आने वाला है, ठीक है। अब हम बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि बौद्धकालीन शिक्षा के उद्देश्य बताइए। मैंने आपको बता दिया वहाँ पर अभी क्या क्वेश्चन था, बताइए। एक था बौद्धकालीन यहाँ पर, और यहाँ पर जो क्वेश्चन था आपका वो था वैदिक कालीन शिक्षा, ठीक है, और वर्तमान शिक्षा के उद्देश्य और बौद्धकालीन, इन तीनों में से हंड्रेड परसेंट एक या दो तो आएंगे ही आएंगे, कन्फर्म है, ठीक है। तो बौद्धकालीन शिक्षा के जो उद्देश्य हैं वो डॉक्टर आर के मुखर्जी के अनुसार हैं कि बौद्ध प्रणाली में शिक्षा विहार या मठ में दी जाती थी, जिसमें सामूहिक जीवन, ठीक है, भ्रातृत्व भावना और जनतंत्र के लिए अवसर प्रदान होता था, ठीक है। तो बौद्धिक कालीन शिक्षा के प्रमुख उद्देश्य निम्नवत हैं। पहला जो है दोस्तों वो है धार्मिकता का समावेश, दूसरा है इंद्रिय निर्ग्रह पर बल, तीसरा है व्यक्ति, ठीक है, व्यक्तित्व विकास पर बल, और चौथा है सत्य और अहिंसा की शिक्षा। कहाँ पर सत्य होना चाहिए, कहाँ पर अहिंसा होनी चाहिए, उसका भी ज्ञान होना चाहिए। ये भी मुख्य उद्देश्य है शिक्षा का बौद्धकालीन, ठीक है। अगला है नैतिक जीवन का विशेष बल, ठीक है, नैतिक जीवन का विशेष बल। अगला है कि सांस्कृतिकता से निवृत्त होकर पवित्र जीवन जीने पर बल, ये भी है, ठीक है। अगला है सार्वजनिक शिक्षा की व्यवस्था, सार्वजनिक मतलब कि सभी लोग, ठीक है, सभी लोगों के लिए शिक्षा की व्यवस्था। अगला है लोकसभाओं द्वारा व्यवहारिक जीवन जीने की शिक्षा, और अगला है जाति धर्म व वर्ग रहित समिष्ट विकास का लक्ष्य, ठीक है। अगर शिक्षा का जो मुख्य उद्देश्य है वो बौद्धकालीन में वो धर्म और जाति को लेकर भी था, ठीक है। तो ये जो है ये मुख्य उद्देश्य है बौद्धकालीन शिक्षा के, जो कि आपको हंड्रेड परसेंट याद रखना है, रट लेना है, समझ लेना है, दिमाग में सेट कर लेना है, पक्का आएगा। अगला प्रश्न है कि मठ या बिहार के बारे में बताइए। अब क्वेश्चन होता है कि मठ या बिहार क्या है आखिर, ये जनरली क्वेश्चन है, हाई चांस है इस प्रश्न के आने के, 90 मैं आपको बता दूं फाइव परसेंट चांस है इस प्रश्न के आने के, ठीक है। आंसर में लिखना है कि बौद्ध धर्म का विकास मठों में हुआ था। ध्यान दीजिएगा, जो बौद्ध धर्म है उसका विकास जो है वो मठों में हुआ था। ये मठ न केवल धर्म के अपितु शिक्षा के भी केंद्र थे। ये केवल धर्म के नहीं और शिक्षा का भी केंद्र था, और शिक्षा देने का कार्य उनमें निवास करने वाले भिक्षुओं द्वारा किया जाता था। डॉक्टर आर के मुखर्जी ने लिखा, बौद्ध मठ बौद्ध शिक्षा और ज्ञान के केंद्र थे। बौद्ध संसार अपने मठों से पृथक या स्वतंत्र रूप से शिक्षा प्राप्त करने का कोई अवसर नहीं देता था। धार्मिक और लौकिक सब प्रकार की शिक्षा भिक्षाओं के हाथ में थी। उच्च शिक्षा के प्रमुख, उच्च शिक्षा के प्रमुख केंद्र और ठीक है केंद्र भी बौद्ध मठ ही थे। इस संबंध में डॉक्टर अल्टेकर ने लिखा, मठों ने उच्च शिक्षा में अपनी दक्षता में, ठीक है, दक्षता से कोरिया, चीन, तिब्बत और जावा जैसे सुदूर देशों के छात्रों को आकर्षित करके भारत में अंतर्राष्ट्रीय ख्याति में वृद्धि की थी। तो ये रहा मठ या बिहार के बारे में उसका संक्षिप्त परिचय, और क्या है क्या नहीं है आप इस क्वेश्चन के आंसर से समझ गए होंगे, ठीक है।
ये भी प्रश्न आपकी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट, ठीक है। अगला प्रश्न है कि वैदिक काल में गुरु शिष्य संबंध को स्पष्ट कीजिए। ये प्रश्न जो भी रिसेंटली में जो परीक्षा हुई, अभी कुछ यूनिवर्सिटी में एजुकेशन की परीक्षा हुई है, उसमें प्रश्न आया था। अब आप लोग समझिए कितना जनरली क्वेश्चन मैं आपको वही बता रहा हूँ जो आपकी परीक्षा में पूछे जाने का सबसे ज़्यादा चांस है और पूछे भी जा रहे हैं लगातार परीक्षाओं में। आंसर में लिखना है कि प्राचीन भारतीय शिक्षा की संभवतः सर्वप्रमुख विशेषता गुरु शिष्य संबंध की थी। उनका संबंध किसी संस्था के माध्यम से नहीं वरन सीधा उन्हीं के मध्य था। इस संबंध का मुख्य आधार उनके पारस्परिक कर्तव्य थे। छात्र अपने शिक्षक का हृदय से सम्मान करते थे और उनके प्रत्येक आज्ञा का पालन करते थे। कहने के मतलब यह है कि उनके हृदय, ठीक है, यानी कि उनका सम्मान करते थे और उनकी जो आज्ञा है, जो शासन है, उसको फॉलो करते थे, अनुशासित, ठीक है। किसी भी चीज़ का मतलब कि कोई उनको आज्ञा दी गई तो उसको आज्ञा को मानते थे, ना कि आज्ञा को उल्लंघन करते थे, ठीक है। और उनके जो संबंध थे बहुत ही एक आप लोग कह सकते हैं एक बहुत अच्छे थे, ठीक है। एक दूसरे में बहुत ज़्यादा लगाव था और पारस्परिक कर्तव्य थे और गुरु का, ठीक है, यहाँ पर उनकी आज्ञा का पालन करते थे। गुरु का सम्मान राजा, माता पिता और देवता से किसी भी प्रकार निम्नतर नहीं होता है, यानी कि जो शिक्षा होता है, जो जो शिक्षक होता है, फिर गुरु होता है, उसका सम्मान किसी राजा, किसी माता पिता की, कोई किसी के भी बच्चे का माता पिता हो, ठीक है, या फिर किसी भगवान से कम नहीं होता है। अगर ज़्यादा नहीं होता तो कम भी नहीं होता है, इसलिए यहाँ पर बताया जाता है, बताया जा रहा है कि निम्नतर नहीं होता है, ठीक है। आचार्य की सेवा छात्र अपना कर्तव्य समझते हैं, यानी कि गुरु की जो सेवा है वो छात्र अपना कर्तव्य समझते हैं और गुरु परिवार के सभी कार्यों को करने में आनंद का अनुभव करते हैं, ठीक है। वैदिक ऋषियों द्वारा गुरु को छात्र का बौद्धिक एवं आध्यात्मिक पिता माना जाता है, माना जाता था। पुत्र, ठीक है, छात्र के पुत्र वत स्नेह देते हुए गुरु उनके शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक विकास, ध्यान दीजिएगा, आध्यात्मिक विकास के लिए सदैव, ध्यान दीजिएगा, प्रयत्न करता था, ठीक है। यहाँ पर लिखा है और लिखा है कि ज्ञान को प्रदान करना, उनमें अच्छे आदतों का विकास करना, उनके भोजन तथा वस्त्र की व्यवस्था करना, यहाँ तक कि, ठीक है, रुग्णावस्था में उनके लिए औषध की व्यवस्था एवं सेवा भी गुरु का कर्तव्य था। इस प्रकार दोनों स्नेह, सम्मान, विश्वास एवं पारस्परिक स्नेह की कर्तव्य की भावनाओं से संयुक्त थे। ज्ञान का संरक्षण एवं संवर्धन करना तथा जीवन को, ठीक है, जीवन और आचरण में उनके महत्व को सिद्ध करना दोनों के जीवन का एकमात्र लक्ष्य था। तो ये है शिष्य या फिर आप कह सकते हैं गुरु और शिष्य के बीच का संबंध कितना आप लोग कह सकते हैं अट्रैक्टिव है, ठीक है, और बहुत ही लगाव वाला है, स्नेह भरा है। तो आपके परीक्षा में क्वेश्चन ज़रूर आएगा, ये अति में आए, लघु में आए, विस्तृत में आए, आएगा ज़रूर। अभी से मैं बोल रहा हूँ, परीक्षा देख के आइएगा तब बताइएगा कि आया था कि नहीं आया था, ठीक है। और इन अलग-अलग जो हमारे शिक्षा शास्त्री हैं या फिर जो हमारे विद्वान, उनके अनुसार इनकी जो परिभाषा वो अलग-अलग है, ठीक है, संबंध गुरु और शिष्य के बीच में, ठीक है। अगला प्रश्न है कि उपनयन एवं समावर्तन संस्कार से क्या तात्पर्य है। जो उपनयन का प्रश्न है, ये इस बार जो परीक्षा हुई है ना, इसी बार 2022 में सेकेंड सेमेस्टर की, उसमें ये प्रश्न आया था, अभी दो तीन दिन पहले परीक्षा थी, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट ये भी है, उपनयन संस्कार के बारे में समझते हैं। वैदिक काल में बालक के विद्या ध्यान के का औपचारिक प्रारंभ एक संस्कार के द्वारा होता था, जिसे उपनयन संस्कार कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, वैदिक काल में बालक के विद्या ध्यान का औपचारिक प्रारंभ एक संस्कार के द्वारा होता था, जिसे हम उपनयन संस्कार कहते हैं। उपनयन संस्कार, उपनयन का अर्थ है पास ले जाना। जैसे कोई गुरु है तो वो गुरुकुल ले जाते थे भाई छात्रों को, या फिर जो हमारे शिष्य थे, वही बताया जा रहा है। पर उपनयन का अर्थ है पास ले जाना, अतः बालक को शिक्षा के लिए अध्यापक के पास ले जाना ही उपनयन संस्कार कहलाता है। अब आप लोग समझ गए होंगे, बालक को, कोई भी बालक है, कोई भी छात्र है, ठीक है, बालक को शिक्षा के लिए, किसके लिए, किस चीज़ के लिए, शिक्षा के लिए कहाँ ले जाना, अध्यापक गुरु के पास ही ले जाएंगे। भाई कि कोई बालक है वो शिक्षा के लिए ले जाएंगे तो किसी अध्यापक के पास, टीचर के पास ही ले जाएंगे, तो उसी को हम ही उपनयन संस्कार कहेंगे। बस इतना सिंपल सा आंसर है, आगे बना बना के आप लिख सकते हैं अगर भूल भी गए तो, ठीक है। आपसे इसी में अगला पॉइंट है कि वास्तव में उपनयन संस्कार के उपरांत ही बालक ब्रह्मचर्य आश्रम में प्रवेश करता है। उपनयन संस्कार के ही बाद बालक जो है वो ब्रह्मचर्य आश्रम में प्रवेश करता है तथा ब्रह्मचारी कहलाता है, ठीक है, जिसको ब्रह्मचारी कहते हैं, बाल ब्रह्मचारी बोलते नहीं गांव में, तो वही चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है। उपनयन बालक का दूसरा जन्म माना जाता है। उस समय माना जाता है जब माता पिता बालक को भौतिक जन्म अथवा मात्र शारीरिक जन्म देते हैं। आचार्य के यहाँ उपनयन के द्वारा दीक्षित होने पर उनका आध्यात्मिक जीवन प्रारंभ होता है तथा इस काल में बालक की आत्मा तथा मस्तिष्क का विकास होता है, इसलिए विद्या आरंभ के संस्कार को दूसरा जन्म अथवा आध्यात्मिक जन्म भी कहा जाता है। I hope आपको अच्छे से पूरी सटीक तरीके से समझ में आ गया होगा उपनयन संस्कार के बारे में, ठीक है। अब यहाँ पर आ जाता है समावर्तन संस्कार क्या है। आंसर है कि यह संस्कार उस समय होता है जब छात्र अपनी वैदिक शिक्षा समाप्त कर लेता है। समावर्तन का शाब्दिक अर्थ है घर लौटना, ठीक है।
उपनयन का अर्थ आपने समझा कि शिक्षा के लिए किसी को अध्यापक के पास लाना ही उपनयन संस्कार कहलाता है, ठीक है। अब यहाँ पर समावर्तन का मतलब ये हुआ, जब शिक्षा दीक्षा प्राप्त करके गुरु से जब वो बालक घर वापस लौटता है तो उसी को हम समावर्तन संस्कार कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपने समझा घर लौटना। यह संस्कार का लगभग पच्चीस वर्ष की आयु में होता है, जब छात्र गुरु गृह से लौटकर अपने घर जाता है, जाता था और ब्रह्मचर्य आश्रम का परित्याग करके गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करता था। यह संस्कार आधुनिक युग के दीक्षांत भाषण के रूप में छात्र को समावर्तन उपदेश के रूप में समाप्त होता था और इसे गृहस्थ जीवन के, ठीक है, सदकर्मों में के बारे में बताया जाता था, ठीक है। तो ये रहा समावर्तन संस्कार और उपनयन संस्कार। ये जो प्रश्न है मैं आपको बता दूं, समाजशास्त्र का अगर आपका पेपर है तो उसमें भी ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। पिछले साल पूछा गया था फर्स्ट सेमेस्टर में, ठीक है, और अन्य भी क्लासों में पूछ लिया जाता है, B A third year second year में भी। तो बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि मुस्लिम काल में गुरु शिष्य संबंध बताइए। मुस्लिम काल के समय में गुरु और शिष्य के बीच संबंध क्या है वो आपको बताना है। लिखा है कि यद्यप और औरंगजेब ने भरे दरबार में अपने गुरु, ठीक है, मुल्ला शाह सलेह का अपमान और अनादर किया था, किंतु ऐसा नहीं था कि गुरु भक्ति के प्राचीन आदर्श का लोप हो गया। सामान्य रूप से शिक्षक समाज में सम्मान, ठीक है, सामान्य रूप से शिक्षक का समाज में सम्मान था और छात्र के लिए प्रति विनम्र और भक्तिपूर्ण थे। छात्र गुरु की सेवा और उनकी आज्ञाओं को सिरोधार्य करना अपने कर्तव्य मानते थे। उनका विश्वास था कि गुरु कृपा से अच्छा ज्ञान प्राप्त होता है, यानी कि गुरु के आज्ञा का पालन करना, उनका जब कृपा बनी रहती तो उससे अच्छा ज्ञान प्राप्त होता है। शिक्षक छात्रों के प्रति स्नेह और पुत्रव्रत व्यवहार करता था, यानी कि जो शिक्षक है वो जो छात्र थे उनके साथ एक प्रकार से पिता का व्यवहार करता था कि हमारे पिता हैं, ठीक है, मतलब कि बच्चे हैं हमारे, ठीक है, वो पिता जैसा रखता था, ठीक है, मतलब कि वो अपने आप को पिता जैसा समझता था और बच्चों को अपने बेटे जैसा, ठीक है। जिन मदरसों में छात्रावास समृद्ध थे उनमें शिक्षक और छात्रों को छात्रों का निकट और निरंतर संपर्क रहता था। डॉक्टर ए, ठीक है, डॉक्टर एफ ई, ठीक है, डॉक्टर एफ आई के शब्दों में शिक्षक और छात्र का संबंध मुसल, ठीक है, मुस्लिम काल में वैसा ही था जैसा कि ब्राह्मणीय शिक्षा में था, ठीक है। तो इस प्रकार आपको आंसर लिख देना है, मुस्लिम काल में शिष्य और गुरु का संबंध कुछ, ठीक है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न जो है वो है शहरीकरण की परिभाषित, इतना इंपॉर्टेंट नहीं, आप लोग इसे इग्नोर कर दीजिए। अगला भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं, बिस्मिल्लाह, ठीक है, बिस्मिल्लाह संस्कार से क्या तत्पर, आप पढ़ना चाहते पढ़ भी सकते हैं, मेरे अनुसार इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि शिक्षा के सार्वभौमिकरण से क्या सही, ये इंपॉर्टेंट है, ये पढ़ लीजिएगा, ठीक है।
आंसर में लिखना है कि शिक्षा के सार्वभौमिकरण से अभिप्राय चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था करना। इसके अंतर्गत सभी जाति व वर्ग धर्म के छात्रों के लिए शिक्षा सार्वभौमिक बनाना, विद्यालयी सुविधाओं को सार्वभौमिक बनाना और नामांकन को सार्वभौमिक बनाना शामिल है। यह लक्ष्य 1960 तक पूर्ण हो जाने चाहिए थे, किंतु अनेक समस्याओं के कारण आज तक ये लक्ष्य प्राप्त नहीं किया जा सका। आप सभी को मालूम है जो ये बताया जा रहा है चौदह वर्ष तक सभी बच्चों को निःशुल्क उनको शिक्षा मिलनी चाहिए, ठीक है, और वो किसी जाति वर्ग और धर्म को ना देखते हुए, ठीक है, ये जो वर्क है जो रखा गया था, ठीक है, इन सभी चीज़ों का वो 1960 तक पूरा करना चाहिए चाहिए था, लेकिन वो अभी तक भी नहीं पूर्ण हुआ है। वही होता है शिक्षा के सार्वभौमिक कारण से आशय या किसे कहते हैं उसका आंसर याद रखिएगा। बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न है, आपकी परीक्षा में अति लघु विस्तृत उत्तर तीनों में से किसी में एक में देखने को मिल सकता है। जो मैं आपको प्रश्न बता रहा हूँ, आपके सारे प्रश्न अति लघु उत्तर, लघु उत्तर, विस्तृत उत्तर किसी में भी देखने को मिल सकते हैं, इसलिए जिस भी क्वेश्चन का आंसर मैं बता रहा हूँ उसका आंसर तो पढ़िए, साथ में और भी डिटेल में अच्छे से अपने क्वेश्चन बैंक सीरीज में पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय साक्षरता मिशन क्या है। बहुत ही जर्नली क्वेश्चन है और ये हमेशा परीक्षा में आता है। ये क्वेश्चन जर्नल का है, यानी कि जनरल साइंस का है, जीके का है, ठीक है, और ये परीक्षा में हमेशा आता है तो इसमें भी आएगा। आंसर में लिखना कि साक्षरता को मानव संसाधन विकास के एक, ठीक है, अपरिहार्य घटक के रूप में स्वीकार कर लिया गया। यह सूचना और प्राप्ति तथा इसमें भागीदारी करने का एक आवश्यक यंत्र है। यह व्यक्ति के विकास और राष्ट्र की प्रगति के लिए एक पूर्वापेक्षा है। भारत सरकार ने 1986 में राष्ट्रीय ठीक है, राष्ट्रीय साक्षरता मिशन प्रारंभ करने का निर्णय लिया, ठीक है। इस निर्णय के आधार पर मिशन के कार्यक्रमों को सन उन्नीस सौ अठासी में लागू किया। इन कार्यक्रमों का आगे बढ़ते हैं, इन कार्यक्रमों का पूर्व स्थित, ठीक है, पूर्व स्थित का परित्याग करके संघ में प्रवेश करता है। इससे स्पष्ट हो जाता है कि इस संस्कार का संबंध केवल उन व्यक्तियों से है जिनके जीवन का उद्देश्य बौद्ध भिक्षु बनना था या संस्कार आठ वर्ष की आयु में पहले संपन्न नहीं हो सकता था। सिर आदि मुंडन के पश्चात, ठीक है, मठ का सबसे बड़ा ठीक है, भिक्षु उसे तीन बार या शपथ लेने को कहता कि बुद्ध शरणम गच्छामि, ठीक है, धम्म शरणम गच्छामि, संघ शरणम गच्छामि। इसके बाद भिक्षु को दस उपदेश दिए जाते थे, ठीक है, जो कि आपके सामने निम्नवत है, आप लोग इन्हें ध्यान दीजिए, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सर्व शिक्षा अभियान पर प्रकाश डालिए या सर्व शिक्षा अभियान की परिभाषा दीजिए। आप लोग देखते हैं हिंदी की बुकों में जो सरकारी रहती है उसमें लिखा नहीं रहता सर्व शिक्षा अभियान, सब पढ़े सब बढ़े। ये जो मैंने इससे पहले मैंने परसों या नरसों वीडियो बनाई है, उसमें भी बहुत सारे टॉप लेवल के क्वेश्चन थे, लेकिन उसमें सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन थे। पूरा मैंने model paper तैयार किया था जैसा कि जैसा कि आपकी परीक्षा में पूछा जाता है। अगर आप वो देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद वो भी देख लीजिएगा हमारे चैनल पर जाके, ठीक है। अभी लेटेस्ट में ही आई हो वीडियो परसों या नरसों, ठीक है।
आंसर में लिखना है कि यह योजना जो सर्व शिक्षा अभियान की है 2001 में शुरू की गई थी, यह कार्यक्रम राज्य के सहयोग से चलाया जाएगा। इसके अंतर्गत देश के प्राथमिक शिक्षा क्षेत्र की चुनौतियों का सामना करने, ठीक है, संकल्प वर्ष 2010 तक 6 से 14 वर्ष के सभी बच्चों को उपयोगी एवं स्तरीय शिक्षा उपलब्ध कराना शामिल है, ठीक है, सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत, ठीक है। याद रखिएगा सन कब लाग, कब से ये योजना प्रारंभ हुई, ठीक है, और ये जो संकल्प लिया गया था, ये जो योजना का प्रारंभ किया गया था वो किस वजह से किया गया था और किन छात्रों के लिए किया गया था, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मैंने बताया, आपको याद रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि कलकत्ता मदरसा पर टिप्पणी लिखी है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं, अगर आप लोग पढ़ना भी चाह रहे हैं तो पढ़ सकते हैं, आप लोगों के सामने आंसर है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अपव्यय और अवरोधन क्या है, ये भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं, अगर आप लोग पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं। इसका भी आंसर आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है, देख सकते हैं, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि ग्रामीण विश्वविद्यालय की अवधारणा क्या है। बहुत ही जनरली क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना चाहिए इसका आंसर। आंसर में लिखना है कि ग्रामीण विश्वविद्यालय की अवधारणा ग्रामीण क्षेत्रों के उच्च स्तर शिक्षा को बढ़ावा देने की अवधारणा से संबंधित है। इसमें ग्रामीण विश्वविद्यालय के ढांचे की सुदृढ़ करने और उसे महात्मा गांधी के शिक्षा संबंधी क्रांतिकारी विचारों के अनुरूप विकसित कराने की योजना है। इसका उद्देश्य होगा कि ग्रामीण क्षेत्र के उन्नयन के लिए सूक्ष्म रूप से आयोजन प्रक्रिया ग्राम स्तर पर चलाने की दृष्टि से योग्य शिक्षा दी जाए। महात्मा गांधी की बुनियादी शिक्षा से समृद्ध संस्थाओं और कार्यक्रमों को सहायता दी जाएगी। तो ये इस प्रकार आप लोगों को लिखना है, ग्रामीण में विश्वविद्यालय की मुख्य अवधारणा क्या है, किस लिए विद्यालय होना चाहिए ग्रामीण क्षेत्र में। समझ में आ गया। अगला प्रश्न है कि विश्वविद्यालय, ठीक है, स्वायत्तता, ठीक है, स्वायत्तता से आप क्या समझते हैं। आंसर में लिखना विश्वविद्यालय स्वायत्तता, ठीक है, स्वायत्तता की आवश्यकता को स्पष्ट करते हुए शिक्षा आयोग ने लिखा, यह स्वीकार किया जाना आवश्यक है कि स्वाधीनता के अभाव में विश्वविद्यालय अपने शिक्षण, अनुसंधान एवं समाज सेवा के प्रमुख कार्यों के ठीक कार्यों को कुशलतापूर्वक नहीं कर सकते। आयोग ने निम्नलिखित क्षेत्रों में विद्यालय की, ठीक है, स्वायत्तता का समर्थन किया है। छात्रों का चुनाव, शिक्षकों की नियुक्ति एवं पदोन्नति यानी कि प्रमोशन और पाठ्य विषयों, ठीक है, शिक्षण विधियों एवं अनुसंधान कार्यों के क्षेत्र में समस्याओं का निर्धारण आदि। तो ये हैं जो कि विश्वविद्यालय, ठीक है, स्वायत्तता के अंतर्गत आते हैं, जो कि आपको याद रखना है। आ भी सकता नहीं भी आ सकता, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन ये क्वेश्चन, ठीक है। अगला प्रश्न है कि तक्षशिला एवं, ठीक है, नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में आप क्या जानते हैं के बारे में, या फिर बताइए। थोड़ा समझ लेते हैं, इंपॉर्टेंट भी है नहीं भी है, लेकिन समझ लेते हैं।
आंसर में लिखना है कि यह विश्वविद्यालय अपनी आधुनिक रावलपिंडी से लगभग 20 मील पश्चिम में था। यह अनेक शताब्दियों तक पहले वैदिक शिक्षा का और बाद में बौद्ध शिक्षा का केंद्र था। 600 ईसा पूर्व में अपनी प्रसिद्धि की पराकाष्ठा पर था, ठीक है। वैयाकरण पाणिनि, राजनीतिज्ञ चाणक्य, अर्थशास्त्री कौटिल्य, महात्मा बुद्ध के व्यक्तिगत, ठीक है, चिकित्सक जीवक एवं सम्राट चंद्रगुप्त और पुष्यमित्र इसी विश्वविद्यालय की उपज थे, ठीक है। और नालंदा विश्वविद्यालय जो है, यह विश्वविद्यालय पटना से लगभग 50 मील दूर दक्षिण में था। यह लगभग एक मील लंबा, आधा मील चौड़ा, ठीक है, याद रखिएगा, आधा मील लंबा, ठीक है, एक मील लंबा और आधा मील चौड़ा था, ठीक है। चार दीवारी में घिरा था, यानी चारों दीवार से घिरा हुआ था चारों तरफ से। इसमें दो बड़े सभा भवन और तीन हजार अध्ययन कक्ष थे। इसका विशाल पुस्तकालय कई मंजिल का था। इसमें लगभग पंद्रह सौ शिक्षक एवं दस हजार छात्र थे। इसमें चीन, जावा, बर्मा आज सुदूर देशों के छात्र अध्ययन करने आते थे। इस प्रकार इसने अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय के रूप ग्रहण के लिए देख लीजिए, विदेश से लोग अपने देश में पढ़ने के लिए आते थे, जिसमें बताइए तीन हजार अध्ययन के कक्ष थे। आप लोग समझ सकते हैं, तीन हजार रूम थे। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि बुनियादी शिक्षा के सिद्धांतों का उल्लेख कीजिए। ये भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है कहीं ना कहीं परीक्षा के लिए, तो याद रखिएगा। पहला है कि जनसाधारण की शिक्षा, और दूसरा है निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा होनी चाहिए, ठीक है। स्वावलंबी शिक्षा, सामाजिक शिक्षा, शिक्षा मातृभाषा में, हस्तशिल्प की शिक्षा, शारीरिक श्रम का महत्व। तो ये जो है वो प्रमुख सिद्धांत है बुनियादी शिक्षा के, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट है आपकी परीक्षा के लिए, इसका भी आंसर याद रखिएगा। ओके, अब हम बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आप लोगों के समक्ष है, जो कि मैं बता दूं कौन सा इंपॉर्टेंट है। लगा लिखा प्रश्न कि मुगल काल शिक्षा का स्वर्णिम युग था, ठीक है। तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, आप लोग पढ़ना चाहें पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न जो है बहुत ही हाई लेवल का है कि बौद्धकालीन शिक्षण संस्थाओं पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसका आंसर हम आपको जरूर बताएंगे, याद भी रख करिएगा आप लोग इसका आंसर, बहुत ही हाई लेवल का है। आंसर में लिखना है कि बौद्ध काल में शिक्षा सामान्यतः मठों, विहारों एवं संघारामों में होती थी। छात्र साधारणतः यानी कि सामान्यतः बौद्ध मठ में बारह वर्ष रहकर अध्ययन करते थे। तक्षशिला, नालंदा, ठीक है, बल वल्लभी, विक्रमशिला, मिथिला, अमरावती आदि प्रमुख शिक्षण संस्थाएं थी। बौद्धकालीन शिक्षा प्रणाली में अध्ययन काल बीस वर्ष निर्धारित किया गया था। बारह वर्ष की, ठीक है, प्रव्रज्या तथा दस वर्ष की उपसंपदा, इस प्रकार तीस वर्ष की आयु तक शिक्षण चलता था। बौद्ध मठ अथवा विहार बड़े नगरों के निकट खुले स्थान पर बनाए गए थे। इनमें आवासीय शिक्षा की व्यवस्था थी, यानी कि इसी में रहकर पढ़ाई भी कर सकें, ठीक है, जिसको आप लोग आजकल हॉस्टल बोलते हैं।
ठीक है, व्यवस्था थी। गुरुओं के लिए गुरु निवास और शिष्यों के लिए छात्रावास थे, यानी कि गुरु के लिए भी रहने का पूरी की पूरी व्यवस्था थी और छात्रों के लिए भी। तो कुल मिला के बौद्धकालीन शिक्षण संस्था जो शिक्षण संस्थान थे उनके लिए क्या व्यवस्थाएं थी उनके बारे में संक्षिप्त टिप्पणी। I hope आपको अच्छे समझ में आई होगी और आप इसका आंसर अच्छे से लिख भी लेंगे। ओके, अगला प्रश्न है कि गुरुकुल से आप क्या तात्पर्य है। बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न है, ठीक है। आंसर में लिखना है कि भिक्षाटन एवं दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति को ध्यान में रखते हुए गुरुकुल किसी ग्राम या नगर के निकट शांत एवं सुंदर प्राकृतिक स्थान पर स्थित होते थे। जो गुरुकुल होते थे, अच्छा, बहुत ही अच्छा नाम लगता है। जब पहले पुरानी कोई भी चीज़ देखो तो गुरुकुल बताइए मास्टर, घर से बाहर रहकर बढ़िया शिक्षा दी जाती थी ऐसे स्थान पे जहाँ पर एक सौंदर्य, एक अच्छा सा स्थान हो, ठीक है, जंगल में हो या फिर किसी ऐसे स्थान पे हो जहाँ पर बढ़िया अच्छे से फूल हों, पौधे हों, पेड़ हों अच्छे से, ठीक है, वो चीज़ बहुत ही मनोहर ता होती है। अगर इस बात को ज़रा सा सोचा जाए तो बहुत अच्छा लगता है हमें तो पर्सनली। तो वही बताया जा रहा है कि गुरुकुल के लिए किसी ग्राम या फिर नगर के निकट, यानी कि कुछ ही दूर पे एक जहाँ पर शांत माहौल हो और अच्छे सी नेचर हो, वहाँ का प्राकृतिक हो, ठीक है, उस स्थान पर स्थित होते थे। गुरुकुल प्रणाली वैदिक शिक्षा की मुख्य विशेषता थी। जो गुरुकुल की प्रणाली थी वह वैदिक शिक्षा की मुख्य विशेषता थी। गुरु के उच्च विचारों, उनके जो विचार थे, आदर्शों का अनुकरण करके उन्हें श्रेष्ठ जीवन का निर्माण करते थे। यानी कि उनके जो आचार हैं, आचार्य हैं, ठीक है, विचार हैं, आदर्श हैं, उन पे अच्छा आ, करके छात्रों को देते थे अच्छे विचार, अच्छे आदर्श, ठीक है, अपने जो उनके पास थे और उनको ट्रांसफ़र करते थे, उनको उनको समझाते थे, अच्छे से पढ़ाते थे, ठीक है, तो उससे श्रेष्ठ जीवन का निर्माण करते थे, ठीक है। इस प्रकार कुछ अच्छा जीवन जो हो सके उसके लिए सारी चीज़ें होती थी। तो ये भी आंसर आपको समझ में आ गया होगा गुरुकुल का क्या तात्पर्य है, समझ गए। अगला प्रश्न है कि ब्रिटिश कालीन शिक्षा का परिचय दीजिए, ठीक है। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन आप लोग पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, ज़रूर इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, कभी कभार पूछ भी लिया जाता परीक्षा में। अगला प्रश्न है कि शिमला शिक्षा सम्मेलन क्या है, ये भी आप लोग पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, ज़रूर इग्नोर भी कर सकते हैं, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अगला प्रश्न है कि जो कि बहुत ही हाई लेवल का राष्ट्रीय आंदोलन में शिक्षा से क्या तात्पर्य है, जो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन है उसमें शिक्षा का क्या तात्पर्य है। आंसर में लिखना है कि कांग्रेस ने 7 अगस्त 1905 ईस्वी में, ठीक है, कि कलकत्ता अधिवेशन में बंगाल के विभाजन के विरोध में राष्ट्रीय आंदोलन करने का निश्चय किया। यह आंदोलन स्वदेशी आंदोलनों के नाम से जाना जाता है। इस समय राष्ट्रीय आंदोलन के चार प्रमुख अंग थे। पहला जो था वो था स्वराज्य की प्राप्ति करना, दूसरा था राष्ट्रीय शिक्षा का प्रसार, तीसरा था स्वदेशी वस्तुओं का प्रयोग और चार नंबर था विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार। इसका मतलब है राष्ट्रीय शिक्षा जो कि नेशनल की शिक्षा थी, ठीक है, उसका प्रसार करना, स्वदेशी यानी कि जो देश में निर्मित वस्तुएं थे उनका इस्तेमाल करना और विदेशी जो वस्तु थी उनका बहिष्कार, उनका ना यूज करना। तो ये है राष्ट्रीय आंदोलन में शिक्षा का मुख्य तात्पर्य। कलकत्ता अधिवेशन 1906 ईस्वी में कांग्रेस ने राष्ट्रीय शिक्षा व्यवस्था की मांग निम्न आधारों पर की थी। पहला जो है वो है शिक्षा पर भारतीयों का नियंत्रण हो। दूसरा है ऐसी शिक्षा की व्यवस्था जिसमें उसमें देश प्रेम की भावना जागृत हो। तीसरी है राष्ट्रीय शिक्षा में अंग्रेजी को महत्व नहीं दिया जाना चाहिए। और चौथी है राष्ट्रीय शिक्षा के पश्चात ज्ञान और विज्ञान को उचित स्थान दिया जाए। आप लोग यहाँ पर मेन पॉइंट देख सकते हैं कि राष्ट्रीय शिक्षा में अंग्रेजी का महत्व नहीं देना चाहिए। देख लीजिए, ये पुरानी बात है, लेकिन आजकल तो इंग्लिश अंग्रेजी कंपलसरी हो गई है। अगर नहीं आती तो आप किसी काम के है नहीं। ठीक, कुल मिला के जहाँ तक मेरी सोच है, कुछ ना कुछ तो आनी चाहिए। ये भी हाई लेवल का प्रश्न है आपकी परीक्षा के लिए। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय शिक्षा आंदोलन की उपलब्धियाँ क्या थीं। आंसर में लिखना है कि राष्ट्रीय शिक्षा आंदोलन के विभिन्न प्रकार की उपलब्धियाँ प्राप्त की हैं। इसका प्रतिफल था कि बेसिक शिक्षा के सिद्धांतों का स्वरूप निश्चित हुआ। जमिया मिलिया, शांत निकेतन, वन स्थली विद्यापीठ और अरविंद आश्रम जैसे संस्थानों का विकास हुआ। आंदोलन ने ही राष्ट्रीय शिक्षा के सिद्धांतों के प्रतिपादन का, ठीक है, रास्ता प्रस्तुत किया, ठीक है, ठीक है, प्रास्त किया, सॉरी प्रास, ठीक है, प्रशस्त किया। तो आपको इस प्रकार कुछ लिखना, राष्ट्रीय शिक्षा आंदोलन की जो उपलब्धियाँ थी वो मेन तो यहाँ पर है कि जमिया मिलिया, शांत निकेतन, वनस्थली विद्यापीठ और अरविंद आश्रम जैसे संस्थानों का जो है वो विकास हुआ है। आंदोलन ने राष्ट्रीय शिक्षा के सिद्धांतों के प्रतिपादन का रास्ता प्रशस्त किया है। ठीक है, तो आपको आंसर इस प्रकार लिखना है। बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न ये भी है। अगला प्रश्न है कि गोखले प्रस्ताव क्या था। तो गोखले का प्रस्ताव आप लोगों को बताना है, ये भी इंपॉर्टेंट है, आप लोग पढ़ना चाहते पढ़ सकते हैं, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं, ये इतना हाई लेवल का नहीं है। जो जो हाई लेवल का उसका हम आंसर भी पढ़ लेते हैं और आपको बता देते हैं कि हाई परीक्षा में आपको देखने को मिल सकता है, चांस बहुत ज़्यादा होते हैं। ओके, तो आज की इस वीडियो में लगभग लगभग मैंने क्वेश्चन हाई लेवल के आपको बताएं। अगर आपको इसी तरह के और भी क्वेश्चन चाहिए हाई लेवल के तो कमेंट में बताइए। जिन छात्रों को ज़्यादा आप प्रॉब्लम हो रही है उनको हम और भी क्वेश्चन प्रोवाइड कर देंगे, लेकिन वो वीडियो में जो डिस्क्रिप्शन में जाके हमें व्हाट्सअप से या Telegram से कांटेक्ट कर सकते हैं। और हाँ, कमेंट तो कर दिया करिए, वीडियो कैसी लगी कैसी नहीं लगी, वीडियो को लाइक भी कर दिया करिए। ठीक है, फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।